हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू एडी हेल्प लाइन आज आप देखेंगे सार्फेक्सलमाटिक 4kg डिटर्जन पाउडर जिसे मैंने कुछ दिन पहले amazon.in से ओडर किये था पैकेजिन का क्वालिटी बहुत ही आच्छा था अब मैं इसे ओपेन करके दिखा रहा हूं यह जो डिटर्जन पाउडर था यह 3kg प्लास 1kg फ्री यानि टोटल 4kg का है इसलिए इसका जो पैकेज है वह बहुत ही भारी था आप यहापे देख सकते हैं मैंने इसे 680 रूपीस में पर्चेस किया था जबकि इसका MRP है 800 रूपीस आप देख सकते हैं यह वो बॉक्स है जिसके अंदर जो डिटर्जन पाउडर है वो आया है यह 3kg प्लास 1kg फ्री यानि टोटल 4kg का बॉक्स है यहापे लिखा हुआ है यह प्रॉंट लोड वाशिंग मेशिन के लिए बना है इसलिए इसका प्राइस तोड़ा ज्यादा है लेकिन मेशिन में काप्रा वाश करने के लिए आपको ज्यादा डालने की जरूरत नहीं है यह देखे यह एक हैंडल दिया हुए इसके मदद से आप यह उठा सकते हैं क्योंकि यह बहुत ही भारी है 4kg तक है इसका इस साइड में लिखा हुआ है इसका MRP जो की 800 रुपीस है लेकिन एक्चुल में इसका प्राइस 680 पढ़ा है यहापे देख सकते हैं कौन-कौन कंप दिया हुआ है अगर आपका वाशिंग मेशिन 8 kg का है तो आप इसे यहां पर एक स्पून दिया रहता है इससे एक स्पून देके भी वाश कर सकते हैं और अगर कप्रा थोड़ा ज्यादा डल दिये तो देर स्पून देके भी काम चाल जाएगा अब मैं इसे ओपन करके इससे ही आप नाप करके मेशिन में डिटर्जन डल सकते हैं यह देखिए यह है जो डिटर्जन पाउडर सेपरेट लिए 1 kg 1 kg करके है इससे आपका जो सार्फ है वो ज्यादा दिन तक सही कंडिशन में रहेगा और इन चारो पैकेट में इसका मैनुफेक्चरिंग डेट लि यहाँ पर देख रहे हैं यह 1,2,3,4 यानि टोटल चार बैकेट में 4 kg डिटर्जन पाउडर आया है इसके बॉक्स में और कोई खास कोई चीज नहीं है यह 4 kg डिटर्जन पाउडर और एक प्लास्टिक का स्पून दिया हुआ था यहाँ पर देख सकते हैं और एक पुराना उस तरह की डिटर्जन पाउडर वाशिंग में डालेंगे तो ज्यादा फोम क्रियेट होगा या जाग क्रियेट होगा इससे आपका मेशिन बंद पर सकता है लेकिन उसके जगा आप यह मैटिक पाउडर या स्पेशल यह पाउडर अगर यूज़ करते हैं तो ऐसा कोई प् आप एक्सेल का है बहुत यह अच्छा है किमत थरा ज्यादा है लेकिन यह किमत जास्टिफाइड है क्योंकि यह यूज़ भी थोड़ा ही करना पड़ते हैं और साफाई भी बहुत अच्छा आता है अब मैं इन चार पैकेट में से एक पैकेट को एक दूसरा कंटेनर में स्टोर कर लेता हूँ इससे यूज़ करने में आसे नहीं होगी और इस कंटेनर में जो स्पून आया था उसे में इस कंटेनर के अंधर ही रख दूंगा और जाब जरूरत परें तो हमें इसे ऐसे निक एक स्कुप काफी है अगर आपका मेशिन 8 kg तक का है और उसमें जो लोड है यानि कपरा है वो मीडिया में अगर लोड बहुत ज्यादा दे दिये तो एक स्पून से कम नहीं बनेगा तब अब एक फून फूल और एक स्पून हाप यानि देर स्पून दे के कम चल जाएगा अब जब भी अब लोग वाशिंग मिशिन में कपरे वाश करने के लिए डाल देंगे उसके बाद यहां से एक स्पून लेके वाशिंग मिशिन का जो डिटर्जेंट चेमबर है उसमें डाल देना यह हमारा एट केजी का फुली आटोमेटिक फ्रांट लोड वाशिंग मिशिन है इसमें अगर मॉडरेट वेट अब देते हैं कपडे का तो यहां पर एक स्पून ही काफी है और अगर लोड थोरह ज्यादा है तो वान स्पून फूल एंड वान स्पून हाप यानि देर स्पू लग जाएगा आपका थैंक्स पर वाचिंग प्लीज सब्सक्राइब